10 फरवरी से हैं गुप्त नवरात्रे। गुप्त नवरात्रे साधकों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसमें हमें कुछ ना कुछ शक्तियाँ प्राप्त होती हैं जिनके लिए हम बहुत ज़्यादा इच्छुक होते हैं, या ये कहें कि बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि कौन सा टाइम हमारे लिए साधना का बहुत अच्छा रहेगा। तो मैं बता देती हूँ, कुछ दिन हमें बहुत एनर्जी देकर जाते हैं, जैसे गुप्त नवरात्रि। तो गुप्त नवरात्रों में कुछ बातों की सावधानी रखें। अगर आप गुप्त नवरात्रि रखते हैं तो आप गुप्त नवरात्रि किसी को बताएं नहीं कि मैंने गुप्त नवरात्रि रखे हैं। और उस टाइम अगर आप कोई साधना करते हैं उसको भी गुप्त रखें और कुछ बातों का ध्यान रखें कि जैसे गुप्त नवरात्रों में हमें किसी के घर का नहीं खाना चाहिए। अगर कोई इस नवरात्रों में हमें कहीं घर से बाहर जाना होता है तो उसके लिए हमें अपने जेब में एक चांदी की गोली रखनी चाहिए। अगर आप साधना कर रहे हैं और पूजा करते हैं और आप पूजा नहीं कर पाते हैं तो एक छोटी सी चांदी की गोली आती है, उसको रखें और आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। कोई भी आप जाप कर सकते हैं। उस जाप को करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आसपास की ओरा कैसी है, कैसे लोग आपके आसपास बैठे हैं। गुप्त नवरात्रों में बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि हमें कुछ ऐसी साधनाएं करनी चाहिए जिससे हमें बहुत ज़्यादा पावर प्राप्त हो। तो देखो, हर किसी को ये पता होना चाहिए कि उसको कैसी पावर चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही आपको साधना करनी चाहिए। अगर आप ग्रस्त व्यक्ति हो तो आपको माता दुर्गा की साधना करनी चाहिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा पावर की है तो आप माता दुर्गा के साथ साथ माता काली की पूजा करें। अगर आपके घर में कोर्ट कचहरी का मामला चला हुआ है, कोई भी आपका सदस्य जेल में है या जिस पर केस आ गए हैं, तो आपको माता बगलामुखी की या ज्वाला माई की साधना करनी चाहिए। और अगर आपको लगता है कि आपके घर में शादी विवाह नहीं हो रही हैं तो उसके लिए माता दुर्गा की आराधना करें। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में कोई भी ऐसा सदस्य है जो बीमार बहुत ज़्यादा रहता है तो माता छिन्नमस्तिका की आपको साधना करनी होगी और उनका जो रूप है उस रूप में आपको शांति भी बहुत प्राप्त होगी। आपके जो कार्य हैं रुके हुए हैं वो बहुत जल्दी बन जाएंगे। और इन नवरात्रों में आप कोई भी मंत्र कैसा भी मंत्र हो, चाहे आपका तांत्रिक मंत्र हो, सात्विक मंत्र हो, आप साधना कर सकते हैं। साधना का जो क्षेत्र होता है गुप्त नवरात्रों में बहुत बढ़ जाता है और कई स्थानों पर बहुत ही अच्छी तरह से साधनाएं कराई जाती हैं। उसके अकॉर्डिंग आप साधना भी कर सकते हैं, अपने गुरु से पूछकर साधना कर सकते हैं। मैंने कल ही एक भाई का इंटरव्यू देखा था कि उसने स्पष्ट रूप से ही कहा था कि उससे जीवन में एक बहुत बड़ी गलती हुई कि उसने यूट्यूब के द्वारा कोई साधना देखी और उसी से उन्होंने वो जो साधना की। तो कभी भी हमें यूट्यूब को देखकर कोई साधना नहीं करनी चाहिए, हमें एक गुरु बनाकर उसके मार्गदर्शन में ही करनी चाहिए। हर साधना के इफ़ेक्ट ज़रूर होते हैं। जैसे आजकल बहुत सारे उस पर चैनलों पर आपको बता दिए जाते हैं, आप इटालियन स्विच वर्ड यूज़ करो, आप अरेबियन यूज़ करो, आप ये यूज़ करो। उन शब्दों का प्रयोग आपके जीवन को भी हानि पहुंचाता है। जैसे हमारे यहाँ कहते थे यक्षिणी, चुड़ैल, ये इस तरह के ही मंत्र होते हैं जो तुरंत करने पर प्रभाव देते हैं, तुरंत। जैसे बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि प्रेत की साधना बहुत सरल होती है, प्रेत बहुत जल्दी सिद्ध होती हैं, यक्षिणी बहुत जल्दी सिद्ध होती हैं, चुड़ैल बहुत जल्दी सिद्ध होती हैं, जिन की जो साधना है वो बहुत जल्दी सिद्ध हो जाती है, वो बहुत जल्दी हमारे पास आ जाते हैं। पर कभी जिन्होंने ये सिद्धियाँ प्राप्त की हैं, कभी उनके जीवन काल में जाकर देखो, उनसे मिलकर देखो, उनके अनुभव सुनकर देखो, वो स्वयं ये कहते हैं कि वो बहुत कष्ट देती हैं। तो ऐसे ही कोई भी आप स्विच वर्ड का प्रयोग करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जितना जल्दी वो प्रभाव दे रहा है। अब मैं आपको एक एक्सपीरियंस बताती हूँ कि बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जिनको हम बुलाते हैं, अगर वो किसी भी ऐसे देवता का मंत्र है जो देवता बदले में, जैसे हम माता की साधना करेंगे गुप्त नवरात्रों में, तो हम माता को बदले में क्या देते हैं? मंत्र जाप प्रदान करते हैं, मीठे का भोग देते हैं, श्रृंगार प्रदान करते हैं। पर जो ये हम स्विच वर्ड हैं, जिसमें हम जो अलग-अलग इटालियन वर्ड के हैं या अलग-अलग देशों के हैं जिनको हम यूज कर रहे हैं, उनसे वो जो शक्ति आएगी वो शक्ति क्या मांग रही है आपको कुछ नहीं पता। क्या पता वो आपके स्वास्थ्य को खा जाए, आपके बेटों को खा जाए, आपके घर में लोग मरना शुरू कर दें। हाँ, इसका सिम्टम हमें जब हम कोई प्रयोग करते हैं छः महीने तक हमें महसूस नहीं होता, हमें बहुत अच्छे सिम्टम महसूस होते हैं, हमें लगता है कि ये बहुत अच्छा उपाय बताया गया है, पर धीरे धीरे हम देखते हैं कि वो हमारे घर में इतने ज़्यादा प्रभाव ला रहा है कि हमारे मन में सुसाइड करने का मन करता है, हम बहुत ज़्यादा व्यभिचारी हो जाते हैं, हम बहुत ज़्यादा दुष्ट हो जाते हैं, हमारी जो नेचर है वो एकदम दुष्ट हो जाता है क्योंकि हम प्रयोग कर रहे हैं दुष्ट देवों के, ठीक है ना। ऐसे देवता भी हैं जिनकी पूजा करना भी वर्जित होता है और हम उन्हीं की पूजा कर रहे हैं। तो हम स्वयं निमंत्रण कर रहे हैं अपने ही अनिष्ट का।
कोई भी किसी की, मैं मैं तो इतना भी कहती हूँ, अगर आप किसी की भी वीडियो देख रहे हो, चाहे मेरी ही क्यों ना देख रहे हो, आप कोई भी पूजा करते हैं, उस पूजा के बारे में आप समझें कि आप किस देवता की पूजा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, आप कोई स्विच वर्ड यूज़ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, कौन है वो, कौन देवता है वो, किस देवता के बारे में बात की गई है, क्या उनके कार्य रहे हैं, वो कैसे हैं। आपने कई चौकियों पर देखा होगा कि लोग अपने ही प्रेतों की पूजा करवा रहे हैं, अपने ही जो देवताओं की पूजा करा रहे हैं, वो आपसे भी वही करा देते हैं। वो अच्छा नहीं होता है, वो आपको कष्ट देता है। हमें सिर्फ देवी देवताओं की पूजा पर ध्यान देना चाहिए, जैसे हनुमान जी हैं, माता दुर्गा है, हनुमान जी और शिव जी हैं, राम जी हैं। इसके अलावा जो हमारे क्षेत्रीय देवता हैं हम उनकी पूजा कर सकते हैं। बाकी हमें इधर उधर की साधनाओं में ध्यान नहीं देना चाहिए, वो हमारे लिए कष्ट ला सकते हैं, क्योंकि उनके बारे में हमें कोई नॉलेज नहीं है। हम ऐसे कार्य कर रहे हैं जो बिना हमारी जानकारी से हमसे करवाए जा रहे हैं। जैसे कि मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बताऊंगी, जैसे माता मसानी की साधना है। बहुत सारे लोगों को माता मसानी की साधना नहीं करनी चाहिए, फिर भी लोग उनकी साधना शुरू कर देते हैं। फिर उनके घर में बहुत तांडव शुरू हो जाता है, क्योंकि उस साधना के कुछ इफ़ेक्ट भी आते हैं, वो हमें पूर्ण रूप से आने भी चाहिए। आधी अधूरा ज्ञान हमारे लिए ख़तरनाक होता है, तो आप उस ज्ञान में ना घुसें। कहीं अगर आपको लगता है कि मैं बहुत कष्ट में हूँ, तो हमारे बहुत सारे उपाय हैं जो आपको कोई भी बुरा इफ़ेक्ट नहीं देंगे। बोलो जय श्री राम।